दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत अमेजिंग है। आज की इस ऐप की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देता हूँ। वैसे अगर आपको इनकेस नहीं मिलती है तो आप क्या कर सकते हैं, आप प्ले स्टोर पर जा सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको सर्च करना है इंटेलिजेंट के नाम से सर्च करना है दोस्तों, इंटेलिजेंट सीवी के नाम से। ओके दोस्तों, यहाँ पे जाके आप सर्च कर लेंगे। बहुत अच्छी ऐप है ये इंटेलिजेंट सीवी के नाम से और ये इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगी। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं सीवी, और बहुत अच्छा तरीका है आप क्रिएट करने का। इसके लिए आपको वर्ड वगैरह, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वगैरह में जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे इजीली आपको ये फ्रेम प्रोवाइड कराते हैं बहुत सारे, आपको सिर्फ अपनी डिटेल डालनी होती है। तो ओपन करेंगे इसे हम। ओपन करने के बाद आपको क्या करना होता है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जैसे ही आप क्रिएट पे जाएंगे, क्रिएट पे जाने के बाद देखिए ये मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है एक resume में। ओके दोस्तों, ये मैंने डेमो के लिए आप लोगों के लिए फेक आईडी और फेक सब चीज़ों के साथ क्रिएट किया है। ओके दोस्तों, ये किस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। जैसे कि देखिए दोस्तों, क्रिएट न्यू प्रोफाइल पे जाना है आपको। क्रिएट न्यू प्रोफाइल पे जाने के बाद देख सकते हैं दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे पर्सनल डिटेल है। पर्सनल डिटेल में आप क्या डाल सकते हैं, जो भी आप डालना चाहें, हेलो, एड्रेस, वो आप जो भी डालना चाहें। जैसे कि मैं अपना चलिए नोएडा शॉर्ट में डाल देता हूँ। ओके दोस्तों, आप पूरा डिटेल में डाल दीजिएगा। ओके, मेल आईडी अगर आप डालना चाहें तो ए बी सी इस तरीके से आप डाल सकते हैं। ओके दोस्तों, इस तरीके से इनकेस अगर आप डालना चाहते हैं। फ़ोन नंबर आप कुछ भी डाल सकते हैं, one two three four five six seven eight, जो भी आप डालना चाहें। फ़ोटो अगर आप डालना चाहते हैं तो फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं डालना चाहते तो रिमूव कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। तो एक चीज़ आपकी होगी कंप्लीट। देन आपको क्या करना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में डालना। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपने, जैसे कि मैंने इंजीनियरिंग की हुई है तो मैं बीटेक डाल देता हूँ, तो यूनिवर्सिटी डाल देते हैं। चलिए इस तरीके से, लेकिन आपको प्रॉपर तरीके से डालना है दोस्तों। सबसे पहली चीज़ जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल होना चाहिए, तो तरीके से डालेंगे तो एक अच्छा इंप्रेशन जाता है सीवी अगर आप बनाते हैं तो। ओके दोस्तों, ग्रेड स्कोर आप डाल सकते हैं, जो भी आप डालना चाहें। ईयर डाल सकते हैं, किस ईयर से किस ईयर तक का आपका कोर्स था ये, तो इस तरीके से जो भी आप डालना चाहें। ओके दोस्तों, इसे सेव करके ऐड कर सकते हैं, यानी कि एजुकेशन सेकंड डाल सकते हैं, सेकंड एजुकेशन में इंटरमीडिएट डाल सकते हैं, देन थर्ड डाल सकते हैं। थर्ड में आप क्या कर सकते हैं, थर्ड में आप यूज़ कर सकते हैं हाई स्कूल अपना। तो इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं अभी हाल फिलहाल इसे सेव कर देता हूँ। एक्सपीरियंस, अगर आप फ्रेशर हैं तो एक्सपीरियंस भरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हैं देन आप ऐड में जाइएगा और कंपनी का नाम डाल दीजिएगा। आपका जॉब टाइटल क्या है वो डाल सकते हैं आप यहाँ पे जाके। जैसे चलिए मैं कंपनी का नाम ऐसे ही डाल देता हूँ X Y Z P V T L T D. तो आपको तरीके से भरना है दोस्तों, ठीक है। और जॉब टाइटल आप क्या कर सकते हैं, जॉब टाइटल कुछ भी डाल दीजिए। जैसे चलिए मैं अपनी डाल देता हूँ software testing. Okay, start date अगर आप डालना चाहें तो स्टार्ट डेट डेट डाल सकते हैं, जो भी आप डालना चाहें, जैसे आपको सूटेबल लगता है। ओके दोस्तों, तो आप इस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, एंड डेट में अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, जैसे आपको सही लगता है। एंड डेट में चलिए आज की डेट हम डाल देते हैं, ज़ीरो फाइव डाल देते हैं आज। ओके दोस्तों, तो तरीके से आप भरेंगे तो सीवी भी बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। ओके दोस्तों, डिटेल में आप जो भरना चाहते हैं वो भर सकते हैं, देन इसे सेव कर सकते हैं। स्किल्स में जाइएगा, स्किल्स में जो चीज़ में स्किल आप ज़्यादा प्रोफेशनल हैं, जैसे कि अगर आप टेस्टिंग में हैं तो टेस्टिंग में क्या आता है, मैनुअल टेस्टिंग आता है, एक्सप्लोरेटरी टेस्टिंग आता है, smoke testing, sanity testing. Development में है तो पी एच पी आती है, सी आती है, सी प्लस प्लस आती है, जो भी लैंग्वेज आपको आती हो, डॉट नेट है, आजकल एंड्रॉयड और पाइथन का आजकल बहुत ज़्यादा स्कोप है, तो आप वो सब चीज़ें अपने अनुसार डाल सकते हैं। ओके दोस्तों, देन दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप, आप ऑब्जेक्टिव टाइप कहने का मतलब ऑब्जेक्ट क्या है आपका। ओके दोस्तों, कंपनी से रिलेटेड या फिर आपकी जॉब के रिलेटेड जो भी हो वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। ओके दोस्तों, देन दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, रेफरेंस। रेफरेंस अगर आपका इनकेस आपका है, आप जिस भी कंपनी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वो रेफरेंस आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। ओके दोस्तों, मोर सेक्शन, प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करती है, चाहे वो फ्रेशर हो चाहे वो एक्सपीरियंस होल्डर हो, तो प्रोजेक्ट आपको ज़रूर भरना है। अगर आप फ्रेशर हैं तो कॉलेज में जो भी आपने प्रोजेक्ट किया हुआ आप यहाँ पे भर सकते हैं। ओके दोस्त दोस्तों, और अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हैं तो प्रोजेक्ट आपने कंपनी में तो किए ही होंगे, चाहे वो टेस्टिंग के हों, चाहे वो डेवलपमेंट के हों, चाहे वो बीडी हो, आप बिजनेस डेवलपमेंट हो, बिजनेस एनालिस्ट हो, जो भी हो। ओके दोस्तों, तो वो सारी चीज़ें भरना बहुत ज़रूरी है। ओके दोस्तों, देन इसके बाद आप रीअरेंजिंग कर सकते हैं। रीअरेंजिंग कहने का मतलब है ऑब्जेक्टिव ऊपर आना चाहिए, ये सब नीचे आना चाहिए, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं इस ऑर्डर को। ओके दोस्तों, इसके अलावा हेल्प कुछ चाहिए तो वो यहाँ पे आप हेल्प ले सकते हैं। देन आप क्या करेंगे, व्यू सीवी में जाएंगे। व्यू सीवी में जाएंगे। अभी ये बहुत गंदा लगेगा क्योंकि मैंने बहुत सारी रफ डिटेल डाली है, अगर आप प्रोफेशनल तरीके से डालेंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं फ्रेम, प्रोफेशनल है, मॉडर्न है। ओके दोस्तों, जैसा आपको चाहिए। तो इस तरीके से अगर आप डालना चाहें तो देखिए यहाँ पे आपको ये देखने को मिल जाएगा। हालांकि ये भी काफ़ी गंदा लग रहा है, रीज़न ये है कि मैंने काफ़ी रफ डिटेल डाली है, पूरी डिटेल डालूंगा मैं फ़ोटो वगैरह के साथ तो ये आपका प्रोफेशनल सीवी बन जाता है। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा इस एप्लीकेशन को, ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन मुझे लगी जो आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप अपना करिकुलम विटे बना सकते हैं resume. ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। आपको इसके लिए एंड्रॉयड फ़ोन चाहिए बस। ओके दोस्तों, और ये एप्लीकेशन चाहिए। आप बैठे बैठे 10 से 15 मिनट में अपना resume बना सकते हैं। ओके दोस्तों, इसको आपके लिए ज़रूरत नहीं है कि आपको इसके लिए ज़रूरी है कि आपको पास लैपटॉप होना चाहिए, लैपटॉप होने की ज़रूरत नहीं है। अगर मार्केट में आप जाएंगे किसी तो 20-25 रुपये वो ऐसे ही ले लेते हैं, आप घर बैठे बैठे फ्री में बना सकते हैं ये। फिर इसके बाद आप चाहें तो इसे शेयर कर सकते हैं, इसकी पीडीएफ फाइल बना सकते हैं, इसकी डॉक फाइल बना सकते हैं, जो बनाना चाहे वो बना के शेयर कर सकते हैं। देन इसका प्रिंट आउट आप ले सकते हैं, हार्ड कॉपी अपने पास ले सकते हैं और सॉफ्टवेयर कॉपी को आप अपने मेल पे सेव कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अमेजिंग है। इसके अलावा अगर आप इस तरीके से यहाँ पे कलरिंग का ऑप्शन देख सकते हैं, टेम्पलेट वगैरह चाहिए तो आप ये भी सारी चीज़ें चेंज कर सकते हैं। ऊपर ऑप्शन है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, ये ऐप आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही अमेजिंग ऐप्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।